ओम स्री गनिशा नमदोस्तू एश्ट्रू समधान यूट्यूब चैनल में आपका हार्दिक स्वागत है दोस्तो आज एकी इस वीडियो में हम बात करने वाले हैं 28 अपरेल रविवार के रासी फल के बारे में कि यह दिन करक रासी वालों के लिए कैसा रहने वाला हैं किन किन चीजों से इनको फाइदा होगा किन किन चीजों से इनको सावधान रहना होगा इनकी लव लाइफ कैसी रहेगी करियर कैसा रहेगा बिजिनी सर्वियापार कैसा रहेगा और स्वास्त की महत्पपोन जानकारी हम आपको देंगे और इसे वीडियो के अंत में हम आपको एक उपाई भी बताएंगे जिससे आप अपने आज के दिन को और भी अच्छा और बहतर बना सकें दोस्तों आगे वीडियो सुरू करने से पहले मेरी आप लोग को से रिक्वेस्ट है अगर आप हमारे इस चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करें साथ में नोटिफिकेशन बैल को भी दबाएं जिससे समय समय पर आप लोगों तक हमारी ने ने वीडियो पहुंश सकें चड़ी दोस्तों बात करते हैं कैसा रहेगा करकराशी वालों के लिए रवीवार का दिन सबसे पहले बात कर करते हैं कि आपके लिए आज पॉजिटिव रहने वाला हैं दोस्तों आज प्रकरती आपका भरपूर साथ दे रही हैं कोई लाबदायक और महत्पपूर्ण सवाचार मिलने से आप स्वेम को आत्मबल और भावनात्मक रूप से बहुत अधिक शशक्त महसूस करेंगे रु होने वाला है आज कोई महत्पपूर्ण समाचार आपको अवश्य मिलेगा आर्थिक समस्य हल होंगी रुके हुए किसी जमीन जायजाद सम्मंदित कारों में आपको सफलता मिलने के आज योग बन रहे हैं किसी पुराने मित्र से मुलाकात होने से मन बहुती प्रसन रहेगा आज सुक्षिवदाओं जैसी चीजों को खरीदारी में समय व्यत्तित होगा अपनी प्रतिबां और चमताओं को समझें इससे आपके व्यत्तित में और अधिक निखार आ जाएगा तथा समाज में आपकी छवी भी निखरेगी आज का दिन व्यस्तता पूर्ण रहेगा काम का बहुत अधिक बोज रहेगा परंतु सफलता मिलने से ठकान हावी नहीं होगी और उत्सा आपका बना हुआ रहेगा घर में महमानों के आगमन से मौज मस्ती में भी समय व्यत्तित होगा अपनी योजनाओं को सफल बनाने का आज का दिन बहुती उत्तम है काफी लंबे सम कानी से आज आपको मुक्ती मिलेगी जिससे आप आज खुद को तनाव मुक्त महसूस करेंगे और आर्थिक मामलों में भी ठोस और महत्वपूर्ण निर्णे लाबदायक साबित होंगे दोस्तों समय की चाल आपके पक्ष में हैं इसका आप आज भरपूर उपियोग करें आपकी भैतर कार्य प्रणाली की वज़े से आप लोगों के शमक्ष प्रशंसा का पात्र रहेंगे परंतु कोई भी काम अत्वा योजना की पहले रूप रे का अवश्य बना लें आपके लिए बहुत यच्छ रहेगा दोस्तों अनेक प्रिकार की सफलता हैं आज आपको अ नियंत रखें किसी संबंदी या पडोसी के साथ वाद विवाद जैसी इस्तिती उत्पन हो सकती हैं भैतर होगा कि अपने काम पर आप ध्यान दें दूसरों की फिजूल बातों को नजर अंदाज करें मन में कुछ अनहुनी होनी जैसी आसंका होने का आज भै रहेगा अपन दोस्तों आये के संसादनों में कमी रहेगी परंतु खर्चे वर करार रहेंगे इसलिए अपने बजट के अनुशारी खर्च करें कुछ ऐस्वस्तता महसूस करेंगे लेकिन आपका कॉन्फिडेंस आपको एक्टिव बनाकर रखना होगा दोस्तों साती सात दूसरों की वज उत्पन हो सकता है कुछ पृति दूंदी जलन की भावना के कारण आपके लिए कुछ नकार अत्मक वातावरन उत्पन कर सकते हैं और किसी बात को लेकर कहा सुनी भी हो सकती है परंतु जरासी सावधानी आपको परेसानियों से मुक्त रखेगी घर के बड़े बुजर्गो की अवहेलना बिलकुल ना करें कभी कभी लापरवाही और आलस की वजए से आपके बंतिक कारों में रुकावट आ सकती है साथ ही अपने विचारों में भी लचीलापन रखें आपके लिए अच्छा रहेगा दोस्तो बात कर लेते हैं आज आपकी लव लाइफ के शिरेनी गली है दोस्तो विवाहित जीवन में समान जश रहेगा मनोरंजन संबंदी कारों में समय व्यतित होने से परिवार में हास परिहास वे खुसी का माहूल रहेगा परिवारिक वातावरन आज सुखद बना हुआ रहेगा प्रेम संबंदों में भी प्रेगड़त आएगी रोम उसे मिलना जुलना खुसी और इस्फूर्ती प्रदान करेगा परिवारिक वातावरन खुसनुमा रहेगा घर के सभी सदस्य एक दूसरे के साथ समय व्यतित करेंगे बहारी संबंदों से सावधान रहें इनसे मानहानी होनी की भी संभावना है परिवार के व्यक्ति आप से करेंगे क्योंकि काम की व्यस्तता के कारण आप परिवार को समय नहीं दे पा रहे हैं इसलिए उनके लिए भी कुछ समय आप अवश्य निकालें विवाहित संबंदों में कुछ समय से चल रहें तनाव को साथ बैठ कर सुल जाने में सफलता मिलेगी और घर का वातावरन पुन कारों में कमी आने से तनाव रह सकता है परन्तु आपकी पेमेंट आने से आर्थिक इस्तिती मजबूत रहेगी इसलिए फिक्र करने की आवश्यक्ता नहीं हैं किसी उच्छ अधिकारी का शयोग आपके कारों में मन मुताविक सफलता प्रदान करेगा साथ ही कोई बड़ा और भी मिलने की भी आज संभावना है सरकारी शेवारत व्यक्तियों के उपर काम का अधिक बोज आज पढ़ सकता है कारे छित्र में कोई भी निर्णे अकेले ना लें बलकि टीम वर्क बना कर काम करें इससे व्यवस्ता उत्तम बनी रहेगी आर्थिक मामलों पर किसी पर अ समझोता करें दोस्तों व्यवसाय छेत्र में आपको अपनी मेहनत के अनुरूप बहतर परिणाम हासिल होंगे आज आपके भाग्य का आपको अधिक शयोग प्राप्त होगा नोकरी पेशा व्यक्ति किसी सरकारी मामलों में फस सकते हैं सावधान रहें व्यवसाय के परिस्त सम्बंदित योजनाएं किसी भी बहारी व्यक्ति से आप शेयर ना करें कोई इसका अनुचित उप्योग कर सकता है और और सम्बंदित सभी कारों में पक्के भिलका आप उप्योग करें दोस्तों नोकरी करने वाले जातकों के लिए आज का दिन बहुती लाबदायक दिन र अनुबब होगा दोस्तों बात कर लेते हैं आज आपका स्वास्त कैसा रहने वाला है दोस्तों गैस और ऐसे डिटी से आज परिशानी रहेगी खान पान में सेयम रखें वेवेस्तित दिन चरिया रखने की आज आवश शक्ता है स्वास्त मौसम के बदलाव की वज़े से ठ अनुबब और कमजोरी महसूस होगी अपना इम्योन सिस्टम स्टॉंग रखें जिहां दोस्तों अपने स्वास्त को और भी अच्छा रखने के लिए आप रोजाना योग करें वयाम करें स्वस्त रहें दोस्तों बात कर लेते हैं आज आपके लिए विशे शुपाय क्या है दोस्तों आज आप इशनान आदिशे निर्वत्र होने के बाद तामे के बरतन, लाल वस्त्र, गैहूं, गुड लाल चंदन इन में से किसी भी चींज का दान आप भगवान शुर्देव के सिर्वाश करते हुए अवश्य करें या दोस्तों ऐसा करने से भगवान शुर्दे से बनते चले जाएंगे दोस्तों आप इस उपाय को वश्य करें आपको वश्य ही लाभ प्राप्त होगा दोस्तों भगवान शुरदेव का शिरवाद आपको प्राप्त हो सच्च दिल से कमेंट स्बोक्स में जैशुरदेव वश्य लिखें और वीडियो को लाइक करना ना भ भूलें धन्यवाद